Hello friends, welcome to champion Guruji. Friends, आज के इस वीडियो में लोग byaj nikalna यानी sudh ke paise ka hisab करना सीखेंगे और इसके लिए बिल्कुल गांव का देसी तरीका बताएंगे जो ब्याज निकालने के लिए सबसे asan tarika है। तो दोस्तों, इसे अच्छे से सीखने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिए और वीडियो को अभी से एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, आपको समझाने के लिए यहाँ पर क्वेश्चन के रूप में लिख लिए हैं कि पंद्रह हज़ार रुपया लिए हैं तीन परसेंट के दर पर, और देखिए यह जो दर है यह तीन परसेंट, चार परसेंट, पाँच परसेंट इस तरह से कितना भी हो सकता है, ठीक है। और यहाँ पर गांव में अधिकतर जो ब्याज कैलकुलेट किया जाता है वो मंथली कैलकुलेट किया जाता है, यानी महीने पर कैलकुलेट किया जाता है, और यह दर भी महीने पर ही लग रहा है, ठीक है। तो देखिए हम लिए हैं रुपया पंद्रह एक दो हज़ार बीस को, ठीक है, और आज का डेट है, यानी आज अगर हम देने जाएंगे इक्कीस दो दो हज़ार बीस को ब्याज लौटाने जाएंगे तो हमको कितना रुपया देना पड़ेगा ब्याज के रूप में, पंद्रह हज़ार रुपया पर, यही हमको निकालना है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले तो हमको निकालना होगा कि इक्कीस दो दो हज़ार बाईस तक रुपया लिए हुए हमको कितने वर्ष, कितने महीने, कितने दिन हो गए हैं, ठीक है। तो देखिए उसको निकालने के लिए क्या करना है, तो सबसे पहले जो जितने जिस दिन को रुपया देने जाएंगे उसको यहाँ पर लिखेंगे, आज का डेट यहाँ पर लिख लेंगे। तो आज यानी इक्कीस दो दो हज़ार बाईस को रुपया देने जा रहे हैं, तो इसको यहाँ पर लिख लेते हैं इक्कीस दो दो हज़ार बाईस, ठीक है, दो हज़ार बाईस लिख लिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर इसको हम लिख लेते हैं, यह क्या है तो दिन है, यहाँ पर यह माह है और यह वर्ष है, ठीक है। और इसके नीचे आपको लिखना है जिस दिन रुपया लिए थे, पंद्रह हज़ार रुपया कितना किस तारीख को लिए हैं, तो पंद्रह एक दो हज़ार बाईस बीस को, ठीक है। तो इसको यहाँ पर नीचे लिख लेंगे पंद्रह एक दो हज़ार बीस लिख लेंगे, ठीक है। और इसको हम घटा लेंगे यानी माइनस करेंगे। तो देखिए जब भी आप साधारण जोड़ घटाव करते हैं तो राइट साइड से जोड़ते हैं या घटाते हैं, ठीक है। लेकिन इस तरह का जब तारीख का घटाव किया जाता है तो यहाँ से बाएं साइड से किया जाता है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले दिन को घटाएंगे, उसके बाद माह को, उसके बाद वर्ष को घटाएंगे, ठीक है। तो देखिए इक्कीस में से पंद्रह घटेगा तो क्या आ जाएगा, तो यहाँ पर छः आ जाएगा। उसके बाद देखिए दो में से एक घटाएंगे तो यहाँ पर एक आ जाएगा, और यहाँ पर दो हज़ार बाईस में से दो हज़ार बीस को घटाएंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, तो दो आ जाएगा। यानी यहाँ पर आपका निकल कर आ गया कि रुपया लिए हुए कितने दिन हो गए हैं, तो दो वर्ष एक माह एक माह छः दिन हो गए हैं, ठीक है। और देखिए दोस्तों यहाँ पर अधिकतर स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं कि यहाँ पर जो तारीख का घटाव किए हैं, यहाँ पर अगर ऊपर छोटी संख्या रहता और नीचे बड़ी संख्या रहता तो उसको कैसे घटाते, ठीक है। तो उसके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तारीख के घटाव करने वाली एक वीडियो दिया गया है, जिसे आप देख लीजिएगा तो आसानी से आप उसे भी घटाना सीख जाइएगा, चाहे ऊपर कितनी भी छोटी संख्या क्यों न रहे और नीचे कितनी भी बड़ी संख्या क्यों न रहे, ठीक है। तो उसको आप देख लीजिएगा इस वीडियो को अंत तक देखने के बाद, ठीक है। यानी देखिए हमको निकालना है दो वर्ष एक माह छः दिन का ब्याज निकालना है। तो देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, तो जितना रुपया लिए थे ना, जितना मूलधन है उसको लिखेंगे। तो पंद्रह हज़ार रुपया लिए हैं तो यहाँ पर पंद्रह हज़ार लिख लेंगे।
उसके बाद देखिए दर कितना है तो तीन परसेंट है, तो इस रुपया में तीन परसेंट जो जितना भी परसेंट दर रहेगा उससे गुना कर देंगे। तो तीन परसेंट है तो तीन परसेंट से गुना कर देंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर यह जो परसेंटेज है इसको जब हटाएंगे हटाएंगे तो क्या आ जाएगा, तो परसेंटेज के जगह पर हमेशा बाटा में सौ आ जाता है, यानी बाटा में सौ लिख देते हैं। तो देखिए एक जीरो से यह एक जीरो कट जाएगा, दूसरे जीरो से यह दूसरा जीरो कट जाएगा। तो यहाँ पर यह कितना निकल कर आ जाएगा, तो देखिए पंद्रह में तीन से गुना करेंगे तो पंद्रह तिया पैंतालीस आ जाएगा और यह एक जीरो यहाँ पर बैठ जाएगा। यानी यहाँ पर आपका निकल कर आ गया कि हर महीने पंद्रह हज़ार रुपया पर कितना रुपया का ब्याज लग रहा है, तो चार सौ पचास रुपया का ब्याज लग रहा है। हर महीने ब्याज लग रहा है, हर महीने चार सौ पचास रुपया का ब्याज लग रहा है, ठीक है। तो देखिए हमको निकालना कितना दिन का है, तो दो वर्ष एक माह छः दिन का निकालना है। तो इसको निकालने के लिए क्या करेंगे, तो सबसे पहले तो हमको पता चला है कि हर महीने चार सौ पचास रुपये का ब्याज लग रहा है, यानी एक महीना में चार सौ पचास रुपये का ब्याज लग रहा है। तो सबसे पहले यह जो वर्ष में है ना दो वर्ष, इसको महीना में चेंज करेंगे। तो आप जानते होंगे कि एक वर्ष बराबर एक वर्ष बराबर कितना महीना होता है, तो बारह महीना होता है, बारह महीना, ठीक है। तो यहाँ पर है दो वर्ष, तो एक वर्ष में बारह महीना, तो दो वर्ष में कितना महीना हो जाएगा, तो यार चौबीस महीना हो जाएगा, आप आप सोच सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर है एक महीना, तो इसको इसमें जोड़ देंगे, तो चौबीस और एक को जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, तो पच्चीस महीना आ जाएगा, पच्चीस महीना। और यहाँ पर है छः दिन, तो यहाँ पर छः दिन लिख लेते हैं, यानी हमको टोटल दो वर्ष एक माह छः दिन यानी पच्चीस महीना छः दिन का ब्याज निकालना है, ठीक है। तो देखिए अब महीना में चेंज इसको कर लिए हैं तो अब निकालना बहुत ही आसान हो जाएगा, क्योंकि एक महीना का ब्याज हमको पता है चार सौ पचास रुपया। तो सबसे पहले तो हम पता करेंगे कि पच्चीस महीना का ब्याज क्या होगा। तो एक महीना का पता है तो पच्चीस महीना का पता करने के लिए क्या करेंगे, तो इस पच्चीस से इसमें गुना कर देंगे, पच्चीस से गुना कर देंगे। तो देखिए गुना करेंगे तो पाँच से पहले जीरो में करेंगे तो जीरो, पचास पच्चीस, हासिल का दो, पाँचों का बीस और दो बाईस आ जाएगा। यहाँ पर दो से गुना करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा जीरो और पाँच दूना दस, हासिल का एक, चार दूना आठ, आठ एक नौ। तो यहाँ पर देखिए क्या आ जाएगा, जीरो पाँच दो और नौ और दो को जोड़ेंगे तो ग्यारह आ जाएगा। यानी यहाँ पर आपको टोटल यह कितने दिन का, तो यह पच्चीस महीना का ब्याज निकल कर आ गया। पच्चीस महीना का ब्याज कितना निकल कर आ गया, तो ग्यारह हज़ार दो सौ पचास रुपया, ठीक है। लेकिन अभी देखिए हमको पच्चीस महीना का केवल निकाले हैं, अभी छः दिन का ब्याज और भी निकालना है। तो देखिए छः दिन का ब्याज निकालने के लिए क्या करेंगे, तो देखिए यहाँ पर एक महीना में चार सौ पचास रुपये का ब्याज लग रहा है, तो छः दिन का निकालने के लिए क्या करेंगे, तो चार सौ पचास को यहाँ पर लिखेंगे और एक महीना में आप जानते होंगे कितने दिन होता है, तो तीस दिन होता है, तो इस तीस से इसमें भाग कर देंगे और हमको छः दिन का निकालना है तो इस छः से इसमें गुना कर देंगे। यानी देखिए अगर आपको आठ दिन का निकालना रहता तो किस तरीके से करते, तो एक महीना में चार सौ ब्याज पचास रुपये का लग रहा है तो चार सौ पचास लिख दे, और एक महीना में तीस दिन होता है तो तीस दिन से भाग कर देते और आठ दिन का निकालना है तो आठ से गुना कर लेते। तो देखिए यहाँ पर क्या निकल कर आ जाएगा, तो यहाँ पर आपका निकल कर आ जाएगा जीरो से जीरो कट जाएगा और तीन से छः को भाग करेंगे तो यहाँ पर दो आ जाएगा। तो देखिए पैंतालीस में दो से गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो नब्बे रुपये आ जाएगा। यानी आपका छः दिन का ब्याज क्या निकल कर आ गया, तो नब्बे रुपया निकल कर आ गया। और यहाँ पर पच्चीस महीना का ब्याज ग्यारह हज़ार दो सौ पचास रुपया निकल कर आया था। तो टोटल ब्याज निकालने के लिए क्या करेंगे, तो पच्चीस महीना का ब्याज और यहाँ पर छः दिन का ब्याज दोनों को जोड़ लेंगे। तो यहाँ पर छः दिन का ब्याज है नब्बे रुपया, तो इसको भी इसमें ऐड कर लेंगे। तो देखिए जीरो का जीरो, नौ पाँच चौदह, हासिल का एक, और यहाँ पर दो एक तीन हो जाएगा और यहाँ पर ग्यारह का ग्यारह आ जाएगा। यानी आपका टोटल ब्याज कितना लगेगा, तो ग्यारह हज़ार तीन सौ चालीस रुपया। कितने दिन का, तो पच्चीस महीना छः दिन का टोटल टोटल यह क्या निकल कर आ गया, तो ब्याज निकल कर आ गया, ठीक है। लेकिन यह तो ब्याज निकल कर आया, अभी हमको पंद्रह हज़ार रुपया लिए थे और यह जो ब्याज निकल कर आया दोनों मिलाकर कितना रुपया देना पड़ेगा, तो देखिए टोटल टोटल रुपया निकालने के लिए क्या करेंगे, तो जो रुपया लिए थे पंद्रह हज़ार रुपया उसको यहाँ पर लिखेंगे पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार, और यहाँ पर जो ब्याज निकल कर आया है उसको इसमें जोड़ लेंगे। तो ब्याज कितना है, तो ग्यारह हज़ार तीन सौ चालीस रुपया, तो इसको इसमें जोड़ लेते हैं। तो जीरो का जीरो, चार और तीन और जीरो तीन हो जाएगा, पाँच एक जोड़ेंगे तो छः आ जाएगा और एक और एक, एक को जोड़ेंगे तो दो आ जाएगा। यानी आपको टोटल दो वर्ष एक माह छः दिन के बाद पंद्रह हज़ार रुपया पर जो ब्याज लग रहा है उस सब को मिलाकर कितना रुपया देना पड़ेगा, तो छब्बीस हज़ार तीन सौ चालीस रुपया देना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप ब्याज बहुत ही asan tarika se निकाल सकते हैं गांव के तरीके से। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको रेगुलर मिलती रहे।